आज मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ आई लाइश इन आई ब्रोज को ग्रो करने के लिए कैसा अमेजिंग सिर्म जिसको अगर आप ट्राइक करते हैं तो रिजर्ट में आपको बता रही हूँ आपको रिजर्ट मिलेगा यह मिलेगा चाहे आपकी आई लाइश और आई ब्रोज कितनी तदा थिन क्यों नहों अगर आप इसको रेगुलर यूज करेंगे तो अमेजिंग रिजर्ट मिलेगा तो आप एक फॉर पिक्चर ले लें इस सिर्म को यूज करने से पहले और उसके बाद लगतार आप इसे यूज करें अगर दो से तीन महीने के लिए तो आप देखेंगे इतना ज्यादा क्लियर डिफरेंस आप जब अपनी आफ्टर पिक्चर लेंगे तो उसमें आपको खुद नजर आ चाहेगा तो बहुत ही जदा एफेक्टिव है मैं ऐसे परसनली बहुत ही एफेक्टिव है तो इसे जरूर ट्राइक करें और अगर वीडियो पुस्सें आए तो लाइक शेयर करें चैनल के सब्सक्राइब करें ताकि मेरे किसी भी वीडियो को आप मिस्ने कर सकें तो सबसे पहले इस से बनाना है वो देखते हैं फिर मैं आपको इसको यू मैं आना करें के षब ग्रूर राएंके है ए उटना मिला जिए आपआघ करने है एक से दो मैंट लगगा इसे डबलबोयलर में हृण मैं पर एक्ट में होने के लिए तो ड़लर की हल्ट से हमारी वैसलीं जो है झ मैंशे से मैल्ट हो चुकी है अब अब इसमें करके सारे इंग्रीडिंट्स आड़ करेंगे सबसे पहले मैं इसमें आड़ करी हूँ हूँ कैस्टर ओयल या नी कि आरंडी का तेल जो की बालों की ग्रोथ को बढ़ाने के लिए बहुत दर एफेक्टिव होता है जैसे कि आप सब को यह बात पता होगी आप इसे आपने सर के बालों पर अप्लाई करें या फिर आपनी आई लाशेस आई प्रोस पर अप्लाई करें तो बहुत ज़र यह आपकी ग्रोथ को बढ़ाता है तो मैं इसमें आड़ करें हूँ वइंडी स्पून कैस्टर ओयल मिक्स करते जाएंगे साथ में वनम वैसलीन जो है सैटोने लगती बहुत जल्दी नेक्स हमारा इंग्रीडेंट है कलॉण जी का तेल एक बहुती जबरजस्ट इंग्रीडेंट होता है आपकी आई लाशेस और आई ब्रोस को ग्रो करने के लिए बालों को सर्के भी ग्रो करने के लिए इसको अगर आप यूज करेंगे तो आप देखेंगे इस सेरम को कि 1 टी स्पून इसमें एड करेंगे विटामिन ए का ओल ओल हो तो ओल एड कर लें तो कैपसूल आप इसमें चार से पांच आड कर लें वन टी स्पून इसमें एड कर लेना है यह भी बहुत अच्छा होता है ग्रोथ को बढ़ाने के लिए वालो की तो मिक्स करेंगे जल्दी और भेली शारी शारी चीजओ को और लास्ट में इसमें एड करना है इसमें तुमस्को यह का में तीन जाती एड कर लेंगे बस आप शब चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमारा बहुत ही अच्छा सिरम बनके रेडी हो जाएगा तो यह हमारा सिरम बनके रेडी है और अच्छे से सेट भी हो चुका है वैसलीन जो हमारी पिकल गई थी वह अच्छे से सेट हो चुकी है आप इसे किसी अच्छे से एर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख लें त अगर आप सिंगल पर्सन इसको यूज करते हैं तो आपको साथ में चाहिए होगा इस तरह का जो इस पूली ब्रश आता है वो अगर यह अपनी किसी भी एंपटी मस्कारा की बॉटल से ब्रश निकाल के इसको वाश कर लें और इससे आपको प्लाई करना है कैसे करना है मैं पाच दखार था बाउनमे मैं उसको यूज करी आपको दिखाती हूं इस वाले मस्कारा वैंडी हैसले अ कि इसको आपको इस foods यह जुगा सेते प्लाई कर आपको श्रुक्रत हैं आपको 3-4 मिनिट इस prayer 14 आपको इसी तरह से करूंड अपनी eye lashes के लिए, सवर्फ यह eyebrows था, eyelashes के लिए बी इस तरह से करना है, eyebrows भी इस तरह से एपलाई करना है, मैंने eye basic ey lashes भोल दिया था, तो eye lashes भी इस तरह से ऐपलाई करना है, same, जैसे अब mascara एपलाई करते है, वैसे ही थोड़ा अंदर से apply करें ताकि आपकी यह न यहांपर cells के अंदर जाए जैसे mascara apply करते हैं वैसे ही आपको apply करना है नीचे भी apply करना है और apply करके आपको राद भर के लिए छोड़ देना है तो guys एक बार जरूर आप इस serum को बना कर use करें तीन से चार मैने आप इसको लगतार जब यूजने करेंगे आपको ऐसा जबरदस result मिलेगा आपको करना यह कि आप पहले एक विफ-न पिक्चर ले ले लें इसको start करने से पहले उसके बाद आफटर पिक्चर लें तीन से चार मैने के बाद आपको guaranteed मिलेगा ही मिलेगा वीडियो पसना हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे कॉमेंट करके कोई भी क्वेशन कोई भी क्वारी आप मुझसे पूछ सकते हैं मैं इंस्टेग्राम पे भी हूँ तो आप इंस्टेग्राम पे आके मुझे डारेक्ट मेसेज कर सकते हैं इंस्टेग्राम पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं वहाँ पे मैं बहुत अच्छे चा कांटेंट अप्लोड करती हूँ तो मैं मिलती हुं नेक्स वीडियो में तिल दन बाई and take care